दोस्तों स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside की एक और नए प्रेडिक्शन वीडियो में। आज हम लोग मैच कवर करने वाले Chennai Super Kings versus Kolkata Knight Riders के बीच में जो आईपीएल का मैच खेला जाएगा उसका dream 11 prediction के बारे में। देखो इस मैच में काफ़ी सारे लोग यहाँ पर आंद्रे रसल को कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा है एंड काफ़ी सारे लोग सुनील नारायण को कैप्टन वाइस कैप्टन लेकर के जा रहा है, क्योंकि लास्ट मैच में इन दो प्लेयर्स ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। तो क्या ये प्लेयर्स इस मैच में भी अच्छा करेगा एंड आप लोगों के लिए ग्रैंड लीग में कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का अच्छा चॉइस होगा, या फिर आपके पास और भी अच्छा यूनिक ऑप्शन है जिनका सिलेक्शन अब लो हो गया है क्योंकि पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया था, बट वो प्लेयर्स इस मैच में अच्छा करके ड्रीम टीम का कैप्टन बन सकता है। कुछ ऐसे प्लेयर्स है जो इस मैच में अच्छा हो सकता है एंड बहुत सारे प्लेयर्स है जिनका सिलेक्शन अब बहुत ज़्यादा हाई हो गया है, एट्टी परसेंट से भी ऊपर सिलेक्शन हो गया है, बट उनमें से कुछ प्लेयर्स है जो इस मैच में डेफिनेटली दोस्तों फ्लॉप जाने वाले हैं। सो कौन सा वो प्लेयर्स है वो आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले टीम के रिसेंट परफॉर्मेंस देखेंगे एंड pitch report देखेंगे, क्योंकि ये मैच भी खेला जाएगा चेन्नई के होम ग्राउंड यानी कि M A Chidambaram cricket stadium पर। pitch report कैसा है, पिच पर स्पिनर को ज़्यादा हेल्प मिलता है या फिर पेसर्स को ज़्यादा हेल्प मिलता है, वो हम लोग देखेंगे। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि दोनों टीमों में जो टोटल बाईस प्लेयर है, बाईस प्लेयर में कौन सा ऐसा ग्यारह प्लेयर है जो इस मैच में ड्रीम टीम पर आ सकता है, वो मैं आप लोगों को आगे बताने वाला हूँ। सो वीडियो को पेशेंस के साथ एंड तक देखिएगा, कहीं पे भी स्किप मत करना अगर आप लोग सही में ग्रैंड लीग विन करना चाहते हो। वरना अगर आप लोग किसी बड़े यूट्यूबर का वीडियो देखते हो, तीस मिनट लॉन्ग या फिर चालीस मिनट लॉन्ग वीडियो देखते हो, उन वीडियोस को देखने का कोई फायदा नहीं है, बस आपका टाइम वेस्ट होगा। आप लोग कभी भी ग्रैंड लीग विन नहीं कर पाओगे। हेड टू हेड रिकॉर्ड या फिर वेन्यू पर किस प्लेयर का कितना अच्छा परफॉर्मेंस है वो सब ग्रैंड लीग में मैटर नहीं करता। ग्रैंड लीग में आप लोगों को प्रेडिक्शन करना होता है कौन सा प्लेयर्स आज अच्छा परफॉर्म कर सकता है एंड कौन सा प्लेयर है जो आज के मैच में फ्लॉप जा सकता है, वो आपको प्रेडिक्शन करना होता है। और मैं आप लोगों को प्रेडिक्शन करके बताऊंगा कौन सा प्लेयर फ्लॉप जा सकता है एंड कौन सा प्लेयर इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है, तभी आप लोग ग्रैंड लीग में विन कर पाओगे। रिकॉर्ड देके प्लेयर्स का आप लोग कभी भी ग्रैंड लीग विन दोस्तों नहीं कर पाओगे, इस बात का आप लोग ध्यान रखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अगर आप लोग ऐसे ही grand league related prediction videos देखना चाहते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं एंड जैसा मैंने बताया एम ए चिदम्बरम स्टेडियम पर यह मैच खेला जाएगा। एंड आप टीम की रिसेंट परफॉर्मेंस की अगर बात करें दोस्तों, देखो लास्ट तीन मैच में के के आर यहाँ पर विन करके आ रहा है, सी एस के अपना लास्ट दो मैच यहाँ पर हार कर आ रहा है। सो सी एस के डेफिनेटली यहाँ पर वापसी करना जरूर चाहेगा। ये लास्ट दस मैचों की हेड टू हेड की भी अगर बात करें तो देखो सात मैचेस को चेन्नई ने विन किया है, चेन्नई का पलड़ा भारी है, बट नो डाउट कोलकाता की टीम में इस बार काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर्स है बैटिंग में एंड बॉलिंग में। सो कोलकाता भी यहाँ पर दोस्तों अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है। पिछले साल की मैचों की अगर बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लास्ट सीजन एक मैच कोलकाता ने विन किया है, एक मैच चेन्नई सुपर किंग्स ने विन किया था दोस्तों। सो फिफ्टी फिफ्टी चांस है कौन सा टीम यहाँ पर मैच जीत कर है, जो भी टीम अच्छा खेलेगा इस मैच को विन कर सकता है। एंड पिच की भी अगर बात करें तो टोटल लास्ट सेवेंटी सेवन मैचों में से देख सकते हो फिफ्टी सेवन परसेंट मैचेस को बैटिंग फास्ट करने वाली टीमों ने विन किया है एंड फोर्टी टू परसेंट मैचेस को जो है चेजिंग करने वाली टीमों ने विन किया है। बट मुझे लगता है जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा, टॉस जीत के यहाँ पर फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करने का फैसला कर सकता है दोस्तों, क्योंकि सेकंड इनिंग्स में पिच थोड़ा सा स्लो हो सकता है, क्योंकि दो मैचेस यहाँ पर ऑलरेडी खेला जा चुका है। सो इस बात को मद्देनजर रखते हुए टीम यहाँ पर पहले बैटिंग करना प्रीफर कर सकता है। एवरेज फास्ट इनिंग्स स्कोर भी देख लो वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री का है, जो कि डिसेंट है इस ग्राउंड के अकॉर्डिंग। एंड इस ग्राउंड की अगर बात करें लास्ट दस मैचों में यहाँ पर पेसर्स को 77 विकेट मिला है एंड स्पिनर को मिला है 42 विकेट। एंड लास्ट जो मैच खेला गया था इस ग्राउंड पर सीएसके एंड गुजरात टाइटंस के बीच में, देख लो काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच था। सीएसके ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए 200 प्लस रन स्कोर किया था एंड गुजरात टाइटंस दोस्तों उस टोटल को चेस नहीं कर पाया था। एंड इस ग्राउंड पर इस सीजन का जो पहला मैच खेला गया था वहाँ पर भी देख लो चेस टोटल टोटल चेस कर लिया था चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने। हालांकि उस मैच में उतना ज़्यादा हाई स्कोर नहीं हुआ था, बट आप लोग इस मैच में एक्सपेक्ट कर सकते हो क्योंकि दोनों ही टीमों की बैटिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। सो मुझे लगता है 170 प्लस रन यहाँ पर आसानी से स्कोर हो सकता है दोस्तों। इसके अकॉर्डिंग हम लोग अभी टीम क्रिएट करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कौन कौन सा प्लेयर्स है जो इस मैच में आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड होगा एंड कौन कौन सा प्लेयर्स है जो इस मैच में आप लोगों के लिए फिक्स प्लेयर्स हो सकता है दोस्तों। सबसे पहले अगर विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करें तो देखो आपके पास दो ऑप्शन है, Philip Salt and M S Dhoni का, ये दोनों ऑप्शन है। सबसे बेस्ट जो आप लोगों के लिए इस मैच में विकेट कीपिंग सेक्शन से प्लेयर होने वाला है वो फिलिप सॉल्ट ही होने वाले हैं दोस्तों। ओपनिंग करने आएगा एंड बहुत अच्छे फॉर्म में भी है। सो फिलिप सॉल्ट ही यहाँ पर आप लोगों के लिए अभी इंपॉर्टेंट होगा। एम एस धोनी को बैटिंग फास्ट में चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। मैं प्रीफर नहीं करता कि आप लोग एम एस धोनी को इस मैच में ट्राई करो। एंड बैटर्स की अगर बात करें, सबसे पहले ऋतुराज गायकवाड़ कैप्टनसी करने वाला है चेन्नई की तरफ से। लास्ट मैच में भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है, सिलेक्शन बहुत ज़्यादा लो हो गया, सेवेंटी वन परसेंट सिलेक्शन है, वरना इस प्लेयर का सिलेक्शन हमेशा एट्टी परसेंट से ऊपर ही होता है दोस्तों, क्योंकि रिसेंट परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है तो लोग इसको ड्रॉप कर रहे हैं। बट ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट होगा, इस मैच में अच्छा कर सकता है ऋतुराज गायकवाड़। शिवम दुबे देखो लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा इनिंग्स खेला था, एट्टी सेवन परसेंट सिलेक्शन है एंड बहुत सारा पॉइंट भी दे चुका है अब तक ड्रीम इलेवन पर। सो बैटिंग फास्ट में डेफिनेटली दोस्तों शिवम दुबे यहाँ पर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, आप लोग चाहो तो इसको ले सकते हो। अभी मैं शिवम दुबे को अपनी टीम से ड्रॉप कर रहा हूँ। रिंकू सिंह की अगर बात करें फोर्टी परसेंट सिलेक्शन है, अगर फास्ट इनिंग्स में कोलकाता बैटिंग करे इस मैच में रिंकू सिंह अच्छा कर सकता है एंड बैटिंग करने का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। थोड़ा सा नीचे बैटिंग कर रहा है बट मुझे लगता है बैटिंग करने का अपॉर्चुनिटी मिलेगा क्योंकि सीएसके का बॉलिंग काफ़ी अच्छे फॉर्म में है एंड जल्दी विकेट ले सकते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स के बैटर्स को। सो अगर आप लोग कोलकाता नाइट राइडर्स से टॉप ऑर्डर्स को ड्रॉप कर रहे हो उन केस में रिंकू सिंह आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, उस केस में रख सकते हो वरना ड्रॉप भी कर सकते हो। श्रेयस अय्यर की अगर बात करें फिफ्टी थ्री परसेंट सिलेक्शन है, सिलेक्शन थोड़ा सा लो हो गया है क्योंकि परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं आया है ना, उतना ज़्यादा बैटिंग का अपॉर्चुनिटी भी दोस्तों नहीं मिला है, बट काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है, कभी भी अच्छा करके जा सकता है। श्रेयस अय्यर आप लोगों के लिए इस मैच में ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं। रचिन रविंद्र सेवेंटी एट परसेंट सिलेक्शन है, पिछले दो मैच में फ्लॉप गया था रचिन रविंद्र एंड इस मैच में वापसी कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर्स है। तो रचिन रविंद्र आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। वेंकटेश अय्यर की अभी सेम केस है जैसा मैंने रिंकू सिंह के केस में बताया, अगर फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करे तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सेकेंड इनिंग्स में भी हालांकि अच्छा कर सकता है क्योंकि ये वन डाउन या फिर टू डाउन बैटिंग करने आएगा, इस बात का आप लोग ध्यान रखना दोस्तों। सो अगर आपकी टीम में जगह बने तो वेंकटेश अय्यर को रख लेना, काफ़ी ज़्यादा पावर हिटर बैट्समैन है। अजिंक्य रहाणे देख लो फोर्टी वन परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में मैंने वीडियो में बताया था आप लोगों को, अगर चेन्नई फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करे तो अजिंक्य रहाणे आप लोगों के लिए ट्रम्प पिक होगा एंड वैसा ही हुआ। लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस गया था अजिंक्य रहाणे का। सो बैटिंग फर्स्ट में अगेन चाहो तो रख सकते हो, बट मेरा प्रोडिक्शन के अकॉर्डिंग इस मैच में अजिंक्य रहाणे फ्लॉप जा सकता है कोलकाता के अगेंस्ट। सो अभी मैं अजिंक्य रहाणे को भी दोस्तों यहाँ पर नहीं लेने वाला हूँ। उसके बाद ये राजा वंशी की अगर बात करें ट्वेंटी फाइव परसेंट सिलेक्शन है, पहला मैच खेला था एंड पहले मैच में ही काफ़ी अच्छा बैटिंग किया था। सो फास्ट इनिंग्स में बैटिंग में स्पेशली बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है ये राजावंशी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएगा। अभी इंपॉर्टेंट नहीं होगा तो अभी आप लोग ड्रॉप करके चल सकते हो। ऑलराउंडर की अगर बात करें ना दोस्तों, यहाँ पर टॉप फोर में जो ऑप्शन है Andre Russell, Sunil Narine, Daryl Mitchell and Ravindra Jadeja. उसके बाद मोइन अली का भी ऑप्शन है जो लास्ट मैच खेला था, हालांकि कुछ खास कमाल नहीं कर पाया था। सो हम लोग अभी क्या करने वाले हैं, यहाँ से सबसे पहले आंद्रे रसेल को रखेंगे, सुनील नारायण को रखेंगे। ये दोनों मास्टर ऑप्शन है क्योंकि फुल फोर ओवर्स बॉलिंग भी करेगा एंड बैटिंग भी करेगा दोस्तों। सो इनमें से आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन चूज कर सकते हो अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हो। डैरिल मिचेल आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स होगा, काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है। हालांकि इस सीजन उतना कंसिस्टेंसी के साथ परफॉर्मेंस नहीं किया है बट काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है। मैं इसको अपनी टीम में बैक कर रहा हूँ, इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। रविंद्र जाडेजा एंड मोइन अली दोनों में से किसी एक को आप लोग ले सकते हो। जाडेजा आप लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि दूसरी तरफ कोलकाता की टीम में बहुत सारे राइट हैंडेड बैटर्स हैं। सो पावर प्ले के अंदर भी रविंद्र जाडेजा बॉलिंग कर सकता है, इस बात का आप लोग ध्यान रखना दोस्तों। सो अभी मैं as a trump card players Ravindra Jadeja को भी अपनी टीम में रख के चलने वाला हूँ। उसके बाद बॉलर्स की अगर बात करें, मिचेल स्टार्क देखा लास्ट मैच में इसका सिलेक्शन लो था, मैंने बताया था वापसी करेगा। एंड लास्ट मैच में दोस्तों दो विकेट लेके गया था मिचेल स्टार्क। एंड इस मैच में भी फास्ट इनिंग्स में बॉलिंग में मिचेल स्टार्क आप लोगों के लिए मास पिक हो सकता है एंड काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी कर सकता है। सो मिचेल स्टार्क को रखेंगे। एंड उसके बाद दीपक चाहर की अगर बात करें तो देखो यहाँ पर पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करेगा एंड मोस्ट प्रॉब्ली ये डेथ ओवर्स में उतना बॉलिंग नहीं करता है। सो अभी आप लोग चाहो तो इसको ड्रॉप कर सकते हो। वरुण चक्रवर्ती आप लोगों के लिए ट्रम्प पिक हो सकता है इस मैच में, स्पेशली सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग में वरुण चक्रवर्ती को मैं अपनी टीम में दोस्तों डेफिनेटली रखने वाला हूँ। अभी मैं ड्रॉप करके चलूंगा बट बाद में मैं डेफिनेटली यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती को अपनी टीम में रख के चल सकता हूँ। महेश तीक्षणा एट परसेंट सिलेक्शन है, सिर्फ परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं आया है। सो अभी मैं महेश तीक्षणा के साथ जा रहा हूँ as a trump card plus second innings में बॉलिंग में अच्छा कर सकता है महेश तीक्षणा। एंड उसके बाद और बॉलर्स की अगर बात करें देखो Tushar Deshpande, Harshit Rana, S M Chaudhary and V Arora, ये दोनों था सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स। सो अभी मैं अपनी टीम में यहाँ पर हर्षित राणा को रख रहा हूँ as a trump card players. So ये रहेगा मेरा टीम इस मैच में। मेरा प्लेयर्स सारे प्लेयर्स के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है किसको रखना है किसको ड्रॉप करना है। I hope आप लोग समझ गए होंगे। एंड आप कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें तो देखो सबसे पहले अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हो तो इतना ज़्यादा नहीं सोचना है, आंद्रे रसेल एंड सुनील नारायण इनको ही कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। बट अगर आप लोग भीड़ में चलोगे तो क्या कभी भी ग्रैंड लीग में अच्छा रैंक नहीं ले पाओगे। इसके लिए आपको थोड़ा सा यूनिक सोचना पड़ेगा जो इस मैच में अच्छा कर सकता है। सो इस मैच में देखो मैं क्या करने वाला हूँ, इस मैच में मैं कैप्टन करने वाला हूँ राचिन रविंद्र का। सिलेक्शन बहुत ज़्यादा लो है, सिर्फ ट्वेल्व परसेंट सिलेक्शन है। एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें ना दोस्तों तो वाइस कैप्टन करने वाला हूँ मैं यहाँ पर सुनील नारायण को, क्योंकि ये बॉलिंग भी चार ओवर करेगा एंड एक से दो विकेट ले भी सकता है चार ओवर में। एंड बैटिंग से अगर ट्वेंटी से थर्टी रन मान लो स्कोर कर देता है एंड बॉलिंग से दो विकेट ले लेता है, सो डेफिनेटली ड्रीम टीम का वाइस कैप्टन बन सकते हैं बहुत आसानी से। सो ये आप लोगों के लिए अच्छा कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन रहेगा इस मैच में दोस्तों। एक और बार मेरी टीम का प्रीव्यू देख लो, इसके अकॉर्डिंग ही आप लोग टीम क्रिएट करना। विकेट कीपिंग से मैंने फिलिप सॉल्ट को रखा है, बैटिंग से देख सकते हो पर गायकवाड़, श्रेयस अय्यर, रचिन रविंद्र को पिक किया है। ऑलराउंडर में Andre Russell, Sunil Narine, Daryl Mitchell and Ravindra Jadeja को रखा है। बॉलिंग में Mitchell Starc, Maheesh Theekshana and Harshit Rana को दोस्तों रखा है अभी के लिए। बाद में मैं टॉस के अकॉर्डिंग यहाँ पर pitch report के अकॉर्डिंग एक दो चेंजेस डेफिनेटली अपनी टीम में करूँगा। जो भी चेंजेस मैं करूँगा आप लोगों को टेलीग्राम पर अपडेट मिल जाएगा, उसके लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना। एंड इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आप लोग ऐसा ही रोज़ रेगुलर ड्रीम इलेवन से dream eleven prediction related videos देखना चाहते हो।